हेलो एवरीवन, मैं हूं adarsh gopawat. स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आज का लेक्चर होने वाला है जो हमारी सीरीज चलती आ रही है एडीआर के ऊपर, मध्यस्थता एवं सुलह अधिनियम के ऊपर, उसी का एक टॉपिक होने वाला है सुलह का समापन। अब इससे पहले वाली वीडियो में, इससे जस्ट पहले वाली वीडियो में हम सुलह के बारे में पूरा पढ़ चुके हैं, केवल ये एक टॉपिक रह गया था, उसमें हम पढ़ चुके हैं कि भाई सुलह क्या होता है, सुलहकर्ता की नियुक्ति कैसे होती है, सुलह कार्रवाइयों का प्रारंभ कैसे होता है, इन सारी चीज़ों के बारे में हम पिछली वीडियो में पढ़ चुके हैं। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो ये आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप जाकर के वो देख सकते हैं। उस वीडियो में एक टॉपिक हमारा लास्ट का ये रह गया था कि सुलह कार्रवाइयों का समापन किस प्रकार से होता है। बहुत छोटा सा टॉपिक है, हम जल्दी कवर कर लेंगे। तो इस टॉपिक को आज हम देखने वाले हैं। अब सुलह हम देख चुके हैं कि भाई एक तरह से कोर्ट के बाहर का सेटलमेंट है, आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट जो किया जाता है, जो दोनों पार्टीज मिल करके आपस में किसी बात पर समझ करके अपना जो है विवाद का निपटारा कर देती है, उसे सुलह कहते हैं। अब उस सुलह का समापन कब होगा, हम बुक को एक बार साइड में रख करके नॉर्मल आम भाषा में अगर हम देखें कि भाई किसी भी सुलह कार्रवाई अगर कोई चल रही है तो उसका समापन कब होगा, तो हम साधारणतः भी सोचें तो तीन चीज़ें सामने आती है कि भाई अगर एक जिस विवाद पर सुलह की कार्रवाई चल रही थी वो विवाद अगर सॉल्व हो गया हो, यानी कि उसके बीच में अगर उनके बीच में समझौता हो गया हो, तो भाई वो सुलह की कार्रवाई समाप्त हो जाएगी। एक पॉइंट तो बनता है ये कि समझौता करार हो जाने पर। दूसरा ये बनता है कि अगर दोनों के बीच में समझौता नहीं हो पा रहा है, दोनों के बीच में ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई कि कोई भी पार्टी झुकने को तैयार नहीं है, कोई भी पार्टी हिलने को तैयार नहीं है अपनी बात से, और उनके बीच में किसी भी प्रकार से कोई समझौता नहीं हो पा रहा है, तो ऐसी स्थिति में भी वो सुलह की जो कार्रवाई होगी वो खत्म हो जाएगी। या तो सुलह हो जाएगी तो वो कार्रवाई खत्म हो जाएगी, या सुलह ना हो पा रही है, दोनों पार्टीज की ओर से कोई भी आशा नहीं दिख रही है कि सुलह करना चाहते हैं, तो ऐसी स्थिति में भी वो सुलह खत्म हो जाएगी। तीसरी स्थिति आती है कि पक्षकारों की इच्छा पर अगर कोई भी पार्टी ये कहते है कि मैं तो सुलह करना ही नहीं चाहता, मुझे तो न्यायालय में ही जाना है, न्यायालय से ही मुझे रेमेडी चाहिए, तो ऐसी स्थिति में भी सुलह की कार्रवाई जो है समाप्त हो जाएगी। अगर दोनों पार्टीज में से कोई पार्टी कह दे, या तो दोनों पार्टी मिलकर के कह दे कि भाई हम दोनों को जो है न्यायालय की शरण ही लेनी, सुलह की कार्रवाई का सहारा नहीं लेना है, तो या फिर दोनों में से कोई एक पक्षकार भी अगर ऐसा कह दे तो जाकर के सुलह कार्रवाइयों का समापन हो जाता है। अब हम देख लेते हैं कि सुलह कार्रवाइयों का समापन बुक में कहाँ दे रखा है और किस सेक्शन के अंदर दे रखा है, और इन चारों चीज़ों को हम थोड़ा डीप में समझ लेते हैं। अब सुलह कार्रवाइयों का जो समापन है वो मध्यस्थता में सुलह अधिनियम 1996 की section 76 में दे रखा है। section 76 में सुलह कार्रवाइयों का समापन किस प्रकार से होगा इसके बारे में बताया गया। इसमें इन चार चीज़ों के बारे में बताया गया। पहला है समझौता करार हो जाने पर। इसी अधिनियम के मध्यस्थता में सुलह अधिनियम 1996 के section 76 क में इसके बारे में बताया गया कि अगर दोनों पार्टीज के बीच कोई समझौता करार हो जाता है, यानी कि कोई शांतिपूर्ण हल निकल जाता है या कोई समझौता करार हो जाता है, दोनों पार्टीज किसी समझौते पर हस्ताक्षर कर देती है, तो ऐसी स्थिति में वो समझौता करार पूर्ण हो जाएगा और वहां पर सुलह कार्रवाइयों का समापन हो जाएगा। अब समापन कब माना जाएगा? जिस टाइम पे दोनों पार्टीज किसी समझौता करार पे अपने साइन कर देती है, उस साइन करने के टाइम पर, उस साइन करने के टाइम से सुलह कार्रवाइयों का समापन मान लिया जाएगा। क्यों मान लिया जाएगा? क्योंकि भाई सुलह का अंतिम उद्देश्य ही यह था कि दोनों के बीच में समझौता हो जाए, और अगर दोनों पार्टीज मिलकर कोई समझौता करार कर दे रही है, यानी दोनों पार्टीज मिलकर के कोई समझौता कर रही है, तो ऐसी स्थिति में वो उद्देश्य पूर्ण हो जा रहा है। तो जैसे ही वो उद्देश्य पूर्ण होगा सुलह की कार्रवाई समाप्त हो जाएगी। तो ये दे रखा था हमारे 76 क में, क्या दे रखा था कि समझौता करार हो जाने पर। अब इसी की अपोजिट सिचुएशन कि अगर समझौता हो ही नहीं पा रहा हो, तो ये दे रखा है हमारा 76 ख में। 76 ख में क्या दे रखा है कि सुलह के प्रयास व्यर्थ हो जाने पर। अब इससे पहले वाली वीडियो में हम पढ़ चुके हैं कि भाई सुलह किस प्रकार से होगी कि सुलह में ए और बी दो पक्षकार होंगे। अब इन दोनों पक्षकारों के लिए एक सुलहकर्ता नियुक्त किया जाएगा। सुलहकर्ता क्या करेगा कि इन दोनों पक्षकारों की बातों को सुनेगा, बातों को सुनने के बाद, दोनों की विषय वस्तु सुनने के बाद अपनी ओर से सुलह कराने का प्रयास करेगा। अब अगर सुलहकर्ता को ऐसा लगता है कि पक्षकारों के बीच सुलह करने की कोई गुंजाइश नहीं है, या दोनों पक्षकार सुलह नहीं करना चाहते हैं, या दोनों पक्षकार अपने पक्ष से अपनी बात से जरा भी नहीं हिल रहे हैं, या उनके बीच में सुलह करने का कोई मार्ग नहीं दिखाई दे रहा है, तो ऐसी स्थिति में सुलहकर्ता क्या करता है, जो सुलहकर्ता होगा वो स्वयं अपनी ओर से यह घोषित कर देगा कि यहाँ सुलह कार्रवाइयों का समापन किया जाता है, क्योंकि दोनों पक्षों के बीच में सुलह होना संभव नहीं दिख रहा है। तो ऐसी स्थिति में जहां सुलहकर्ता जो है ये घोषित कर देता है कि यहाँ पर जो है सुलह नहीं हो पा रही है, यहाँ सुलह नहीं हो सकती, इन दोनों के बीच में दोनों पक्षकार सुलह नहीं करना चाहते, या दोनों के बीच में सुलह नहीं हो पा रही है क्योंकि ये दोनों अपनी पक्ष से थोड़े भी ऊपर नीचे नहीं हो रहे, क्योंकि दोनों अपनी बात पर अगर अड़े रहेंगे तो ऐसी स्थिति में सुलह नहीं हो पाएगी। दोनों को थोड़ा इससे झुकना पड़ेगा, थोड़ा उसे झुकना पड़ेगा। जैसे एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं कि ए और बी दो व्यक्ति, मान लीजिए यही दो व्यक्ति है, इन दोनों ने मिल करके कोई गाड़ी खरीदी। दोनों ने ये सोचा था कि भाई गाड़ी मैं चलाऊंगा, इसने ये सोचा था कि गाड़ी हम मिलके खरीद लेते हैं, गाड़ी मैं चलाऊंगा, इसने ये सोचा था कि गाड़ी खरीद लेते हैं मिलके, गाड़ी मैं चलाऊंगा। गाड़ी खरीदने के बाद इनके बीच में विवाद उत्पन्न हो गया। तो ऐसी स्थिति में क्या किया कि इन्होंने सुलह का सहारा लिया। मैं एक एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझाने के तौर पे कह रहा हूँ, ये बुक में नहीं लिखा हुआ है। तो मान लीजिए कि इन दोनों ने कोई ऐसा काम किया, गाड़ी खरीदने के बाद इसको लग रहा था कि मैं चलाऊंगा, इसको लग रहा था कि मैं चलाऊंगा, तो बाद में इन्होंने सुलह का समझौता, सुलह का कार्रवाइयों का सहारा लिया, तो ऐसी स्थिति में सुलह में इन दोनों ने बात कर ली कि भाई हाँ एक दिन गाड़ी ये चलाएगा, एक दिन ये गाड़ी ये चलाएगा, एक दिन गाड़ी ये चलाएगा, एक दिन ये गाड़ी चलाएगा। ऐसी स्थिति में जब इन दोनों के बीच में सुलह हो जाती है तो सुलह का बीच का एग्रीमेंट कर लिया इन्होंने कि भाई अल्टरनेटिव डे पे हम गाड़ी चलाएंगे, तो वो क्या होगा, section 76 ए में क्या आएगा कि समझौता करार हो गया, इन दोनों के बीच समझौता हो जाएगा कि भाई एक दिन तू चलाएगा एक दिन मैं चलाऊंगा। लेकिन अगर इन दोनों के बीच में समझौता हो ही नहीं पाता, दोनों अपनी बात पे टच रहते हैं कि नहीं गाड़ी तो मैं ही चलाऊंगा, गाड़ी मैं ही चलाऊंगा, ऐसी स्थिति बनती है तो वो कहाँ चला जाएगा, 76 ख में। 76 ख में क्या है कि सुलह के प्रयास व्यर्थ हो जाते हैं। यहाँ जब सुलह करता है इन दोनों को समझाने की कोशिश करेगा कि भाई एक दिन आप चला लेना, एक दिन आप चलाना, या एक महीना आप चला लेना, एक महीना आप चला लेना, दोनों अपनी बात से हिलते ही नहीं है कि नहीं गाड़ी तो मैं ही चलाऊंगा। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि वो कहाँ चला जाएगा, 76 ख में, कि सुलह के प्रयास व्यर्थ हो जाने पर। जहां सुलह के प्रयास संपूर्ण व्यस्त हो, व्यर्थ हो जाते हैं, सुलह कराना संभव नहीं रह पाता है दोनों पक्षकारों के बीच, तो ऐसी स्थिति में 76 ख में बताया गया है कि सुलह के प्रयास व्यर्थ हो जाने पर भी सुलह कार्रवाइयों का समापन हो जाता है। यहाँ पर जो सुलह करता है, जो दोनों पक्षकारों के विवादों को सुनता है और उनके बीच सुलह कराता है, वो व्यक्ति ये घोषित कर देगा, सुलहकर्ता जो ये घोषित कर देगा कि यहाँ पर सुलह संभव नहीं हो पा रही, तो यहाँ सुलह कार्रवाइयों का समापन घोषित किया जाता है। तो वहां से जहां से वो घोषित करेगा उस तिथि से सुलह कार्रवाइयों का समापन मान लिया जाएगा। ये हो गए हमारे दो पॉइंट। अब आते हैं अगले दो पॉइंट के ऊपर। यह है पक्षकारों की इच्छा पर। 76 इसी सेक्शन के मध्यस्थ में सुलह अधिनियम 1996 की section 76 ग में, ग में क्या बताया गया कि पक्षकारों की इच्छा पर। अब अगर सुलह कब होगी, सुलह के लिए वो कब जाएंगे, जब दोनों पार्टीज एग्री हो। लेकिन अगर दोनों पार्टीज, जैसे ए और बी जो दोनों पार्टी है, दोनों पार्टी ये चाहती हैं कि हम सुलह करना ही नहीं चाहते, हम न्यायालय जाना चाहते हैं या हम मध्यस्थम का सहारा लेना चाहते हैं, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि जब दोनों पार्टीज ही तैयार नहीं है सुलह करने के लिए, तो वहां पर भी सुलह कार्रवाइयों का समापन हो जाएगा। क्योंकि जब दोनों पार्टी सुलह करना ही नहीं चाहती तो सुलह कार्रवाई को आगे बढ़ाने का कोई अर्थ नहीं रह जाएगा। तो ऐसी स्थिति में जहां पर दोनों पार्टी की इच्छा ये हो जाती है कि हम सुलह कार्रवाइयों का समाप्त करना चाहते हैं या हम सुलह कार्रवाइयों का सहारा नहीं लेना चाहते, तो वहां पर सुलह कार्रवाइयों का उसी दिन से, जिस दिन पर वो इसी इच्छा व्यक्त करते हैं उसी दिन से सुलह कार्रवाइयों का समापन हो जाएगा। ये कहाँ दिया गया है, 76 ग में। अब आ जाता है हमारे अगले लास्ट पॉइंट के ऊपर, जो कि एक पक्षकार की सूचना पर। ये दे रखा है हमारा इसी अधिनियम के 76 ग में। क्या दे रखा है, एक पक्षकार की सूचना पर। अब तीन पार्टी होंगी, हमने देख लिया, ए और बी दोनों पक्षकार और एक सुलहकर्ता जो दोनों के विवादों को सुनेगा और उनके बीच सुलह कराने का प्रयास करेगा। ऐसी स्थिति में इनमें से कोई भी चाहे ए व्यक्ति जो है चाहता है कि मैं सुलह कार्रवाइयों का समापन करना चाहता हूँ, मैं सुलह का सहारा नहीं लेना चाहता हूँ, तो ऐसी स्थिति में ए व्यक्ति या तो बी व्यक्ति को इस बारे में सूचना दे दे, या फिर ए व्यक्ति जो है जो सुलहकर्ता नियुक्त किया गया उसे इस बारे में सूचना दे दे कि मैं सुलह कार्रवाई नहीं करना चाहता हूँ, मैं सुलह नहीं करना चाहता हूँ, सुलह का सहारा नहीं लेना चाहता हूँ। तो ऐसी स्थिति में कोई भी पक्ष, ए हो चाहे वो बी पक्ष हो, बी पक्ष भी या तो ए पक्ष को सूचना दे देगा ऐसी, और अगर सुलहकर्ता की नियुक्ति हो गई है तो बी पक्ष जो है सुलहकर्ता को, दोनों में से किसी को भी सूचना दे देगा कि मैं सुलह कार्रवाई आगे नहीं बढ़ाना चाहता हूँ, मैं सुलह कार्रवाई नहीं चाहता हूँ। तो ऐसी स्थिति में भी जिस दिन से वो सूचना देगा उस दिन से क्या होगा, सुलह कार्रवाइयों का समापन मान लिया जाएगा, उस दिन से सुलह कार्रवाइयों को समाप्त हो जाना मान लिया जाएगा। ये तो हम पढ़ चुके section 76 में, 76 क में समझौता करार हो जाने पर, 76 ख में सुलह के प्रयास व्यर्थ हो जाने पर, 76 ग में दोनों पक्षकारों की इच्छा हो जाती है कि हम सुलह नहीं करना चाहते तो वहां, और 76 बड़े ग में एक पक्षकार की सूचना देने पर जो है सुलह कार्रवाइयों का समापन हो जाता है। अब एक इंटरेस्टिंग चीज है 77 में, इन दोनों सेक्शन को हम साथ में देख लेते हैं, 76 और 77। 77 में क्या दे रखा है कि मध्यस्थम जो ये सुलह की जो कार्रवाई चल रही होती है, क्या इसी कार्रवाई के साथ हम पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि किसी सुलह कार्रवाई के साथ मध्यस्थम की कार्रवाई या फिर न्यायिक कार्रवाई दोनों एक साथ नहीं चल सकती। या तो सुलह की कार्रवाई चलेगी या मध्यस्थम की या न्यायिक कार्रवाई चलेगी, दोनों कार्रवाई एक साथ नहीं चलेगी। लेकिन जो ये section 77 है ये इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये एक अपवाद है। section 77 ये कहता है कि कुछ परिस्थितियां ऐसी होंगी जहां दोनों पक्षकारों को ऐसा लगता है या कि उनके अधिकारों का हनन हो जाएगा, अगर सिर्फ सुलह की कार्रवाई चलती रही तो उनके अधिकारों का हनन हो जाएगा, या ऐसा लगता है सामान्यतः कि भाई सुलह से कोई निष्कर्ष नहीं निकल रहा है, तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि section 77 के अंदर ये दे रखा है कि सुलह की कार्रवाई के साथ साथ मध्यस्थ की कार्रवाई का भी संचालन किया जा सकता है, लेकिन सामान्यतः ऐसा नहीं किया जा सकता। 77 जो है एक अपवाद के रूप में कार्य करता है। तो अब क्या होता है कि जब ए और बी दोनों पक्षकार हैं, इन दोनों के ऊपर किसे बिठा रखा है, सुलहकर्ता को बिठा रखा है, जो इन दोनों के बीच में सुलह कराने का प्रयास करता है। लेकिन जब सुलह का जो प्रयास है वो व्यर्थ हो जाते हैं तो ऐसी स्थिति में जो ये सुलह करता है इसे क्या किया जाता है, इसे माध्यस्थ के रूप में अपग्रेड कर दिया जाता है या माध्यस्थ के रूप में परिवर्तित कर दिया जाता है, जिससे क्या होता है ये माध्यस्थ बन जाता है और दोनों पक्षकारों का माध्यस्थ तरीके से इनके विवादों का निपटारा करने का प्रयास करता है। पहले किस तरह से कर रहा था, पहले सुलह के प्रयास कर रहा था कि भाई दोनों के बीच में किसी प्रकार की सुलह हो जाए और न्यायिक कार्रवाइयों की आवश्यकता नहीं पड़े। लेकिन जब इनके बीच में सुलह नहीं हो पाती तो वो क्या करेगा कि वो उसे जो है किसमें माध्यस्थ में बदल दिया जाएगा, वो माध्यस्थम तरीके से उनके बीच विवादों का निपटारा करने का प्रयास किया जाएगा। I hope आपको आज का ये वीडियो, आज का ये लेक्चर पसंद आया होगा। आप नेक्स्ट किस टॉपिक पर अपना लेक्चर या वीडियो चाहते हैं वो मुझे कमेंट करके बताएं। नेक्स्ट कोई दूसरा सब्जेक्ट लेना चाहिए या इसी सब्जेक्ट के आगे के टॉपिक मुझे कंटिन्यू करने चाहिए, आप मुझे कमेंट करके बताएं। Thank you.